नमस्कार दोस्तों, नो About Nomination Facility आज की वीडियो का ये टॉपिक जैसा कि सजेस्ट करता है, आपके सामने nomination फैसिलिटी से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्नों का उत्तर जानने का एक प्रयास है। तो दोस्तों, सबसे पहले आज की इस वीडियो में कवरेज क्या-क्या है, यानी हम कौन से प्रश्नों का डिस्कशन करने वाले हैं। Why to avail nomination facility, which assets are covered under nomination facility, who can be a nominee, कौन व्यक्ति सर नॉमिनी बन सकता है, जैसे कि क्या एक माइनर नॉमिनी बन सकता है, क्या एक नॉन रेजिडेंट को नॉमिनी बनाया जा सकता है, whether nominee will enjoy the sum as honour और otherwise, process of settlement of nomination यानी सेटलमेंट ऑफ nomination की क्या प्रक्रिया रहती है, and can nomination be cancelled और चेंज। तो इन्हीं प्रश्नों का उत्तर जानने का आगे प्रयास करते हैं। तो दोस्तों, यहां सबसे पहला महत्वपूर्ण प्रश्न है why to avail nomination facility. एक आम आदमी मुझसे यही पूछेगा कि भाटिया जी, आप nomination फैसिलिटी पर इतना जोर क्यों दे रहे हैं? सर, यदि किसी व्यक्ति की financial assets हैं, जैसे बैंक बैलेंस है या शेयर्स हैं या म्यूचुअल फंड है या इंश्योरेंस पॉलिसी है, उसने उनका nomination नहीं कराया हुआ और अनफॉर्चुनेटली उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी परिस्थिति में सर उसके जो लीगल हायर्स हैं उनको किसी प्रकार से उस पर्टिकुलर बैलेंस को अवेल करने के लिए, शेयर्स को अवेल करने के लिए किसी न किसी तरीके से कोर्ट में जाना पड़ेगा, कोर्ट से एक सक्सेशन सर्टिफिकेट निकलवाना पड़ेगा। ये कोर्ट से सक्सेशन सर्टिफिकेट निकलवाना सर एक इजी प्रक्रिया नहीं है, लेकिन अगर आपने उस फैसिलिटी के साथ में nomination को अवेल किया हुआ है तो सर उस व्यक्ति की मृत्यु होने पर नॉमिनी को सीधे वो एसेट्स ट्रांसफर हो जाएगी बिना किसी प्रकार की कष्टदायक प्रक्रिया के। तो बेसिकली सर nomination फैसिलिटी किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसके सक्सेसर्स को, उसके लीगल हायर्स को वो एसेट्स प्राप्त करने का एक सरल तरीका डेवलप करती है। उस दृष्टि से सर nomination फैसिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों, which assets are covered under nomination facility. One, deposits with banks and NBFCs, यानी saving bank account, current account, किसी प्रकार का आरडी अकाउंट, ठीक है, ये सारी जो आपकी डिपॉजिट्स हैं किसी बैंक के पास या एनबीएफसीज के पास, इनमें nomination यूज किया जा सकता है। बैंक लॉकर्स, आर्टिकल्स जो बैंक के पास आपने एज अ सिक्योरिटी रखे हैं उनका nomination किया जा सकता है। इंश्योरेंस पॉलिसीज का nomination संभव है दोस्तों, डीमेट अकाउंट्स में nomination संभव है और म्यूचुअल फंड्स का भी nomination किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों यहां पर एक बात क्लियर करूंगा, रियल एस्टेट यानी इमूवेबल प्रॉपर्टी के nomination जैसी कोई फैसिलिटी यहां पर उपलब्ध नहीं है।
अब अगला प्रश्न है दोस्तों, who can be a nominee, यानी आप नॉमिनी किसको अपॉइंट कर सकते हैं? सर क्या एक माइनर को नॉमिनी अपॉइंट किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है सर, लेकिन अगर आप नॉमिनी को अपॉइंट करते हैं तो यह भी लिखना पड़ेगा कि जिस व्यक्ति ने नॉमिनी को, माइनर को एक नॉमिनी के रूप में अपॉइंट किया है, अगर उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो ऐसी परिस्थिति में माइनर जो कि नॉमिनी है उसकी ओर से पैसा रिसीव करने के लिए, एसेट रिसीव करने के लिए अधिकृत व्यक्ति कौन है? क्या एक नॉन रेजिडेंट को भी नॉमिनी अपॉइंट किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है सर। क्या किसी मित्र को भी नॉमिनी अपॉइंट किया जा सकता है ओवर एंड अबव रिलेटिव? बिल्कुल सर। आप ज्यादातर लोग सर रिलेटिव को ही नॉमिनी के रूप में अपॉइंट करते हैं, लेकिन आप ऐसे व्यक्ति को भी जो आपके मित्र हैं, परिचित हैं, उनको भी नॉमिनी के रूप में अपॉइंट कर सकते हैं। इस संदर्भ में कोई आपत्ति नहीं है। यह प्रश्न दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, whether nominee will enjoy the sum as owner, यानी एक्स ने वाई को नॉमिनी के रूप में अपॉइंट किया, अनफॉर्चुनेटली एक्स की डेथ हो जाती है, वाई को एज अ नॉमिनी 50 लाख रुपए मिल जाते हैं, वाई एक्स का मित्र है, एक्स की वाइफ भी है और 3 बच्चे भी हैं, तो क्या ऐसी परिस्थिति में सर एक्स की वाइफ और बच्चे अब उस संपत्ति से 50 लाख रुपए की संपत्ति से वंचित हो जाएंगे? नहीं sir, nominee receives the asset as a trustee, यानी नॉमिनी का काम है कि उसको जो भी संपत्ति मिलती है नॉमिनी के रूप में, वो जो भी लीगल हायर्स हैं उनके बीच में लॉफुल मैनर में डिस्ट्रीब्यूट कर दे। यानी किसी भी सूरत में sir nominee by default owner के रूप में संपत्तियां नहीं रिसीव करता, ही और she receives it as a trustee not as an owner. यहां दोस्तों process of settlement of nomination पर केवल इतनी सी बात बोलूंगा कि जब भी नॉमिनेशन एक्टिवेट होता है, यानी एक्स की डेथ हो गई और अब वाई नॉमिनी के रूप में एक्टिवेट हो गया, तो वाई को रिलेवेंट बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की प्रक्रिया पालन करके अपना नॉमिनेशन क्लेम प्रस्तुत करना है। रिलेवेंट डॉक्यूमेंट जो बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन आपसे मांगे आप उन्हें प्रस्तुत करिए, and then accordingly bank will accept your claim of nomination and hand over you the relevant asset in whatever accepted form it is available with the bank or financial institution. Can nomination be cancelled or changed? Yes sir, the answer is positive to it. एक बार आपने नॉमिनेशन कर दिया, आप उस नॉमिनेशन को कैंसिल कर सकते हैं, आप नॉमिनेशन को बदल भी सकते हैं। जनरली सर हमारे यहाँ पर जॉइंट नॉमिनेशन की व्यवस्था नहीं होती, लेकिन इंश्योरेंस पॉलिसीज में, म्यूचुअल फंड में या डीमेट अकाउंट में जॉइंट नॉमिनेशन की फैसिलिटी भी उपलब्ध होती है। तो नॉमिनेशन को सर बदला भी जा सकता है, नॉमिनेशन को कैंसिल भी किया जा सकता है। हाँ, अगर बाय डिफॉल्ट एफडीज रिन्यू हो रही हैं और पिछली एफडी में आपने एक नॉमिनी का नाम सिलेक्ट किया हुआ है, तो एफडी के रिन्यूअल के समय जनरली बैंक उसी नॉमिनी को पिक कर लेगा जिसको आपने पिछली बार नॉमिनेट किया है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं और आपसे ये निवेदन करता हूं कि अगर आपने nomination फैसिलिटी का फायदा नहीं उठाया तो ये nomination फैसिलिटी आपके हमारे लिए बहुत काम की हो सकती है। आप जरूर इस फैसिलिटी का बेनिफिट उठाएं and this can be good towards our successors in receiving the assets of us in a hassle free manner. Thank you very much for being with me. Wish you all the best. जय हिंद।